ओम शांति। आज 21 अक्टूबर 2024 है। बाबा हमेशा कहते हैं, बच्चे सफलता तुम बच्चों का गले का हार है, सफलता तुम बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है। लेकिन चलते चलते कई बार सफलता हम अपने आप से बहुत दूर नज़र आता है, तो इसका क्या कारण है? सफलता सदा हमारे गले की माला बनी रहे, इसके लिए विशेष रूप से कौन से विशेष अटेंशन देना चाहिए, आइए आज के Slogan द्वारा जानते हैं। जो स्वयं को परमात्म प्यार के पीछे कुर्बान करते हैं, सफलता उनके गले की माला बन जाती है। परमात्म प्यार ब्राह्मण जीवन का विशेष आधार है। परमात्म प्यार ब्राह्मण जीवन को जीयदान देने वाला है। जहाँ पर इस ईश्वरीय प्यार की कमी अनुभव होते हैं, वहाँ पर जीवन भी नीरसता, सूखापन आ जाता है, कोई रमणीकता नहीं, कोई उमंग उत्साह नहीं। अगर परमात्म प्यार का, उस परम पवित्र प्यार का सदा हम अनुभव करते रहते हैं, तो परमात्मा का साथ भी सदा हमारे सिर के ऊपर रहता है और परमात्मा साथी बन करके हमें सहयोग भी उनसे अनुभव करते रहते हैं। ये है परमात्म प्यार की विशेषता जो हमें इस ब्राह्मण जीवन में निरंतर रूप से करना चाहिए। जो परमात्मा के इस परम पवित्र, श्रेष्ठ और अविनाशी प्यार में सदा लवलीन रहते हैं, वे कभी भी किसी भी प्रकार की मेहनत का अनुभव नहीं करते। हर चीज़ सरल और सहजता से कोई भी बात को पार कर जाते हैं, क्योंकि लवलीन है। लवलीन रहना माना परमात्मा के प्यार के पीछे अपने हर कमी कमजोरियों को कुर्बान लगा देना, कुर्बान चले जाना। दुनिया में भी हम देखते हैं, हद के इंसान के हद के प्यार के पीछे लोग अपने जीवन को, अपने जान को भी कुर्बान कर देते हैं, अपने धन संपत्ति, अपने परिवार, अपने प्यार वालों को भी कुर्बान कर देते हैं, लेकिन प्राप्ति उसमें कुछ भी नहीं है। बाबा कहते, बच्चे बाबा के प्यार में तुम अपना जान कुर्बान नहीं करना है, लेकिन अमी अपनी कमी कमजोरियों को, अपने अंदर के पुराने संस्कारों को कुर्बान करो।
अगर कुर्बान इन सब बातों का करते हैं तो जहाँ पर कमी कमज़ोरी नहीं, वहाँ पर ईश्वरीय दैवी गुण, ईश्वरीय शक्ति आ जाती है और जहाँ शक्तियाँ हैं, गुण हैं, वहाँ पर सफलता को प्राप्त करना अति सहज हो जाता है। सफलता हमारे गले का हार बन जाता है। इसलिए परमात्मा प्यार के पीछे अपना सब कुछ कुर्बान कर देना है ताकि सफलता हमारी गले की माला बन जाए। ओम शांति।